हेलो गाइस, नमस्कार, मैं हूं Parmeshwari Paikra. Welcome to my YouTube channel Paikra LLB में आपका स्वागत है। तो आज हम चर्चा करेंगे सुप्रीम कोर्ट के एक latest judgement के बारे में, जिसमें maintenance के रिगार्डिंग आपके सभी डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और इस जजमेंट से आपको पता चल जाएगा कि कैसे आप इस जजमेंट के आधार पर या इसमें दिए गए पॉइंट्स के आधार पर maintenance को या अंतरिम maintenance को कम या बंद करवा सकते हैं। अगर आप इस जजमेंट को अच्छी तरीका से समझ गए तो मान लीजिए maintenance या अंतरिम maintenance के हर कंसेप्ट को आप समझ जाएंगे और कैसे आपको डील करना है ये भी पता लग जाएगा। और ऐसा नहीं है कि पत्नी एक से अधिक केसों में मल्टीपल maintenance लेते रहें तो ऐसे में आपको तुरंत या कभी भी गिरफ्तार नहीं किया जा सकता है। और आप पत्नी को मजबूर कर सकते हैं कि वो अपना इनकम एसेट लायबिलिटी का शपथ पत्र कोर्ट में प्रस्तुत करे। तो वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि हम आप लोगों के लिए नई नई वीडियोस लाते रहेंगे। और साथ में ऑल नोटिफिकेशन को प्रेस जरूर कीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो इस landmark judgement का नाम है Rajneesh versus Neha, Supreme Court of India. और यह जजमेंट बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इसी जजमेंट के आधार पर पत्नी के maintenance को प्रत्येक कोर्ट डिटरमाइन करती है, अर्थात पत्नी को maintenance देना है या नहीं देना है, उसको अंतरिम maintenance देना है या नहीं देना है। तो चलिए इसके बारे में हम चर्चा करते हैं। माननीय सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट rajnesh vs neha के मामले बहुत ही इम्पोर्टेंट है और इसमें बहुत ही अच्छा से डायरेक्शन दिए गए हैं जिससे आपको maintenance के केस में मदद मिल सकती है। तो सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट rajnesh vs neha के मामले में maintenance के रिगार्डिंग सुप्रीम कोर्ट ने क्या-क्या गाइडलाइंस दिए हैं, इसकी हम बारी-बारी से चर्चा करेंगे। तो सबसे पहला पॉइंट इस केस में माननीय सुप्रीम कोर्ट ने डिस्कस किया है ओवरलैपिंग जुरिस्डिक्शन का, जहां पर पत्नी एक से ज्यादा maintenance case कर देती है। जैसे एग्जांपल के रूप में उसने CrPC 125 में maintenance मांग लिया है, डोमेस्टिक वायलेंस में भी maintenance मांग लिया है। इसके अलावा hindu marriage act के सेक्शन 24 का एप्लीकेशन लगाकर उसमें भी maintenance मांग रही है। तो ऐसी स्थिति में माननीय सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर किया है कि जहां पर एक से ज्यादा maintenance case चल रहे हैं या मल्टीपल maintenance case क्लेम किए जा रहे हैं, ऐसे में एप्लीकेंट अर्थात पत्नी को उस केस को डिस्क्लोज करना हो। जितनी भी प्रीवियस प्रोसीडिंग है, जितनी भी प्रीवियस ऑर्डर है, उनको अपनी पिटीशन में मेंशन करना होगा, कोर्ट के सामने डिस्क्लोज करना होगा। अगर इसी प्रोसीडिंग में पत्नी को maintenance मिल रहा है तो अगली प्रोसीडिंग में कोर्ट एडजस्ट करेगी या सेट अप करेगी। ऐसा नहीं हो सकता है कि पत्नी एक से अधिक केसों में maintenance लेती रहे। यदि पत्नी एक से ज्यादा maintenance case कर रखी है section 125 डीवी एक्ट या hindu_marriage_act में, तो आपको ये ध्यान देना है कि पत्नी को प्रत्येक केस में maintenance नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि पत्नी को एक केस में ऑलरेडी maintenance मिल रहा है, तो दूसरे केस में कोर्ट के द्वारा उसे सेटअप किया जाएगा या एडजस्टमेंट किया जाएगा और जो maintenance मिल रहा है उसे डिस्क्लोज करना बहुत ही जरूरी है। अगला पॉइंट है, माननीय सुप्रीम कोर्ट ने अपने दूसरे पॉइंट में यह गाइडलाइंस जारी की है, वो है अंतरिम maintenance के रिगार्डिंग। माननीय सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि जो भी पार्टी maintenance claim कर रखी है, अर्थात मुस्लिम पत्नी होती है, तो पत्नी उस अंतरिम maintenance के एप्लीकेशन के साथ एक एफिडेविट भी सबमिट करना होगा, जिसमें उनका एसेट लायबिलिटी इनकम का पूरा ब्यौरा होना चाहिए। और इसी तरह पति को भी अपना इनकम एसेट लायबिलिटी का शपथ पत्र प्रस्तुत करना होगा। माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा सभी कोर्ट को डायरेक्शन दी गई है कि चाहे कोई भी maintenance का केस हो, चाहे 125 CrPC का केस हो या डोमेस्टिक वायलेंस का केस हो या hindu_marriage_act का केस हो, इन सभी में एफिडेविट लेना जरूरी है, मैंडेटरी है। और इस एफिडेविट के आधार पर ही अंतरिम maintenance को फिक्स किया जाएगा, डिटरमाइन किया जाएगा। अब यहाँ पर ध्यान देने योग्य ये है कि जब भी पत्नी अंतरिम maintenance का केस लगाती है तो उनको एफिडेविट साथ में सबमिट करना जरूरी है। आप ध्यान रखें कि यदि पत्नी साथ में एफिडेविट प्रस्तुत नहीं करती है तो ये बात आप कोर्ट के सामने रख सकते हैं और आप पत्नी को मजबूर कर सकते हैं कि वे अपनी इनकम एसेट लायबिलिटी का एफिडेविट कोर्ट में जरूर प्रस्तुत करें। अगला पॉइंट है, माननीय सुप्रीम कोर्ट ने ये गाइडलाइंस जारी की है क्वांटम ऑफ maintenance. तो इसमें माननीय सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि maintenance के अमाउंट को किस तरह डिटरमाइन किया जाएगा, क्वांटम ऑफ maintenance कितना होगा और इसे कैसे डिसाइड किया जाएगा, maintenance कितना बने, क्वांटम ऑफ maintenance कितना होगा। यह जजमेंट आने से पहले कोई भी स्टैंडर्ड रूल नहीं थी, कोई भी गाइडलाइन नहीं थी, लेकिन माननीय सुप्रीम कोर्ट ने इस जजमेंट में कुछ क्राइटेरिया दिए हैं जिसके आधार पर कितने maintenance होगा वो फिक्स किया जाएगा, वो डिसाइड होगा। ऐसे में जो चीज देखे जाएगी वो होगी age of employments of the party, कि पति पत्नी की क्या उम्र है, उनकी जॉब क्या है, वो कितना कमाते हैं। इसके अलावा कि पत्नी के द्वारा डोमेस्टिक वायोलेंस एक्ट में शेयर होल्डर हाउस का राइट मांगा गया या नहीं मांगा गया है। साथ ही अगर वाइफ अर्निंग है तो उनकी इनकम कितनी है, माइनर बच्चों का maintenance कितना होना चाहिए, यदि कोई डिसेबल है या हेल्थ प्रॉब्लम से सफ़र करता है तो उसे भी कंसीडर किया जाएगा, या उस पर कितने डिपेंडेंट है ये भी कंसीडर किया जाएगा। इन सबको देखते हुए ही maintenance के अमाउंट को डिस्कस किया जाएगा। तो यदि जब भी maintenance अमाउंट फिक्स करने की बात आए तो आप ये सभी पॉइंट्स कोर्ट के सामने जरूर रखें कि क्यों maintenance अमाउंट कम लगना चाहिए या maintenance नहीं बनना चाहिए। ये सभी पॉइंट्स आपको पता होना चाहिए ताकि आप क्वांटम ऑफ maintenance पर आर्गुमेंट कर सकते। अगला पॉइंट है डेट ऑफ maintenance पर कि maintenance किस डेट से दिया जाएगा, या आप कह सकते हैं कि maintenance का ऑर्डर किस डेट से लागू होगा। ऐसे में माननीय सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर किया है कि सभी केस में जो maintenance दिया जाएगा वो डेट ऑफ एप्लीकेशन के डेट से दिया जाएगा। अर्थात पत्नी ने किस दिन से पिटीशन डाली है, किस दिन से एप्लीकेशन डाली है, उस दिन से maintenance को दिया जाएगा, चाहे maintenance बाद में डिसाइड किया गया हो। यदि पत्नी ने 1 जनवरी को पिटीशन डाली है और 1 जनवरी को ही अंतरिम maintenance की पिटीशन डाली है, लेकिन अंतरिम maintenance की एप्लीकेशन मई में जाकर डिसाइड होती है, तो जो ऑर्डर होगा वो मई में आएगा, वो आपका 1 जनवरी से होगा, तो आपको पिछला अमाउंट भी देना होगा। ऐसे में अगर कोर्ट ये चाहती है कि maintenance डेट ऑफ ऑर्डर से शुरू होती है तो कोर्ट को अपने ऑर्डर में स्पेशली ये लिखना पड़ेगा और इसका रीजन भी देना पड़ेगा। तो आपको ये पॉइंट भी ध्यान रखना होगा। तो maintenance आपको डेट ऑफ एप्लीकेशन से देना है या डेट ऑफ ऑर्डर से देना है। यदि आप कुछ अमाउंट अपनी तरफ से पत्नी को दे रहे हैं जो कि कोर्ट रिकॉर्ड पे नहीं है, लेकिन आपके पास उसके सबूत हैं, तो ऐसे में आप कोर्ट के सामने रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि पत्नी को maintenance डेट ऑफ एप्लीकेशन से न दे करके डेट ऑफ ऑर्डर से दिया जाए। क्यों? क्योंकि आप उसको बीच-बीच में maintenance दे रहे थे जबकि कोर्ट का कोई ऑर्डर नहीं था। तो आप अपनी सबूत भी प्रूव कर सकते हैं और कोर्ट को रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि maintenance डेट ऑफ ऑर्डर से ही लगे। इसके बाद माननीय सुप्रीम कोर्ट ने एक पॉइंट और भी क्लियर किया है कंप्लायंस ऑफ maintenance का, कि maintenance की कंप्लायंस की ऑर्डर किस तरह से की जाए। देखिए, बहुत सारे केस में देखने में ये आता है कि maintenance की अमाउंट तो फिक्स कर दी जाती है, लेकिन काफ़ी समय तक, चाहे वो maintenance हो या अंतरिम maintenance हो, वो अमाउंट पेंडिंग रहती है, एरियर्स इकट्ठे होते रहते हैं, लेकिन पति के द्वारा कोई भी पेमेंट नहीं होती है। ऐसे में माननीय सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर किया है कि maintenance के ऑर्डर या डिक्री को एक सिविल कोर्ट की डिक्री की तरह ट्रीट किया जाए या एनफोर्स किया जाए।
ऐसे में पति के प्रॉपर्टी को अटैच किया जा सकता है, उसकी डिफेंस तक सेट ऑफ की जा सकती है। और जो लास्ट ऑप्शन है वो ये है कि पति को जेल भी भेजा जा सकता है। अगर कोर्ट को लगता है कि पति जानबूझ करके maintenance या अंतरिम maintenance के अमाउंट को नहीं दे रहा है, कोर्ट के ऑर्डर की कंप्लायंस जानबूझकर नहीं कर रहे हैं, तो ऐसे में कोर्ट पति के लिए कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की प्रोसीडिंग भी चालू कर सकते हैं और कंटेम्प्ट में सजा भी हो सकती है। तो इस पॉइंट को भी आपको ध्यान रखना है कि यदि maintenance पेंडिंग हो गया है, अंतरिम maintenance पेंडिंग हो गया है, आप वो नहीं दे पा रहे हैं, तो ऐसे में आपको कभी भी तुरंत अरेस्ट नहीं किया जा सकता है, जेल नहीं भेजा जा सकता है। और आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि आपको जानबूझ करके कोर्ट के ऑर्डर की अवहेलना नहीं करनी है। ऐसा ना हो कि आपके पास पैसा है, सोर्स ऑफ इनकम है, लेकिन फिर भी आप maintenance देने से, पैसा देने से मना कर रहे हैं, तो ये कंटेम्प्ट के अंतर्गत आएगा और आपको कंटेम्प्ट में भी सजा होगा। तो यह है पांच इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, पांच इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस जो कि माननीय सुप्रीम कोर्ट ने rajnesh vs neha के मामले में गाइडलाइंस जारी की है। यदि आप इस पॉइंट को अच्छी तरह से समझ लेंगे तो आप maintenance के सारे कंसेप्ट को अच्छी तरह से समझ जाएंगे, तो आप maintenance के पूरे कॉन्सेप्ट को जान जाएंगे। आपको क्या चीज़ करनी है, क्या ऑब्जेक्शन उठानी है, ये सभी आपको पता चल जाएगा। तो इस प्रकार माननीय सुप्रीम कोर्ट के landmark_judgment के बारे में मैं आप लोगों को बता दी हूँ। तो प्लीज़ मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ताकि मैं आप लोगों के लिए वीडियोस बनाती रहूँगी। नमस्कार।